नमस्कार, कैसे हैं आप? मेरे शो सास बहू Family Guru में आपका स्वागत है। क्या आप जानते हैं कि आपके कपड़ों का कनेक्शन आपके ग्रहों से है? जी हाँ, अगर आप अपनी किस्मत को चमकाना चाहते हैं तो आपको अपने ग्रहों के हिसाब से कपड़े पहनने चाहिए। आज शो में आपको आपके खास लकी कलर के कपड़ों के बारे में बताऊंगी, साथ ही आज आपको बताऊंगी कि वास्तु के हिसाब से आपके घर की वॉशिंग मशीन का क्या कनेक्शन है। आपके कपड़े धोने के समय धोने किस समय चाहिए, नए कपड़े खरीदने कब चाहिए, शुभ दिन क्या है, ये सब बात करेंगे। और राशि के हिसाब से किस रंग के कपड़े आपके लिए लकी हैं ये भी आपको बताऊंगी। आज का शो बेहद खास है तो देर नहीं करते हैं, चलिए शो की शुरुआत करते हैं। क्या आप जानते हैं कि कपड़ों में रंग का आपके ग्रहों से खास कनेक्शन है? अगर ग्रहों का बैड इफेक्ट कम करना चाहते हैं तो आपको मैं कई बार बता चुकी हूँ कि भारतीय ज्योतिष में ग्रहों को बैड इफेक्ट को कम करने के लिए रंगों को बहुत यूज़ किया जाता है। अगर किसी खास दिन कोई खास रंग के कपड़े पहने जाएं तो इससे ग्रहों को बुरा असर कम होता है। अगर आपकी कुंडली में कोई ग्रह खराब है, आपकी शादी नहीं हो रही है या तरक्की नहीं हो रही है या नौकरी नहीं लग रही है, तो आप उस खास दिन कौन सा कपड़ा पहनकर अपने कमज़ोर ग्रह को मजबूत करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, ये आज आपको मैं बताऊंगी। आइए फिर शुरू करते हैं। देखिए, सोमवार को मंडे का दिन कहा जाता है। मंडे यानी कि मून का दिन। सफ़ेद रंग चंद्र ग्रह से प्रभावित बुरे प्रभाव को दूर करता है, इसीलिए सोमवार को सफ़ेद कपड़े पहनने की सलाह दी जाती है। सफ़ेद रंग मन को शांत रखता है, साथ ही साथ ज़्यादा पॉजिटिविटी भी वाइट कलर में मानी गई है। एक रिसर्च के अनुसार जो लोग ईमानदारी और सच्चाई के साथ अपने जीवन में आगे बढ़ते हैं उन्हें सफ़ेद कलर बहुत पसंद आता है। डिप्रेशन में रहने वाले मरीज भी सफ़ेद रंग पहनने से इनको फायदा होता है, क्योंकि सफ़ेद रंग पॉजिटिव एनर्जी को बढ़ाता है। मंगलवार को लाल वस्त्र पहनना उत्साह को बढ़ाता है, कार्य क्षमता बढ़ती है, जिसके कारण सभी का कार्य जो व्यक्ति तेजी से करते हैं, एक अध्ययन के अनुसार लाल रंग के कपड़े पहनने से ब्लड प्रेशर भी नॉर्मल रहता है। ये रंग सौम्यता को बढ़ाता है, इसीलिए विभिन्न शुभ अवसरों पर सुहागन महिलाएं द्वारा लाल रंग के कपड़े पहने जाते हैं। इस दिन का रंग का स्वामी मंगल है, जो लाल रंग को प्रभाव करता है। मंगलवार हनुमान जी का दिन माना जाता है। हनुमान जी को सिंदूर विशेष प्रिय है, इसीलिए मंगलवार को सिंदूर या नारंगी ऑरेंज कलर के कपड़े पहनना शुभ माना जाता है। बुधवार, बुध ग्रह का संबंध हरे रंग से है। श्री गणेश इस वार के देवता हैं। श्री गणेश को दूर्वा अर्पित की जाती है, जो कि हरे रंग की है। मान्यता है कि श्री गणेश को दूर्वा अर्पित करना जीवन में हरियाली को बढ़ाता है। वहीं इस दिन हरे रंग के कपड़े पहनने से जीवन में प्रसन्नता और खुशियां आती हैं। गुरुवार के देवता देवगुरु बृहस्पति हैं। इनके संबंधित रंग पीला है। पीला रंग सात्विकता का प्रतीक है। इस दिन पीले रंग के कपड़े पहनने चाहिए, जिससे बुद्धि भी नॉर्मल कार्यों की ओर प्रेरित होती है।
एक रिसर्च के अनुसार पीले रंग के कपड़े पहनना पर जो लोग पसंद करते हैं, ये लोग अधिक फ्रेंडली नेचर के होते हैं। दूसरों के अधिक धैर्य भी इनके पास, मतलब दूसरों से ज़्यादा धैर्य भी इनके पास होता है। शुक्रवार ज्योतिष शास्त्र के अनुसार शुक्र एक स्त्री ग्रह है। इससे संबंधित रंग सफेद और पिंक है। सिल्वर भी इनका कलर माना जाता है। सो ऑफ वाइट गुलाबी कलर सौम्य है, जिसके कारण इस रंग को पहनना फ्राइडे के दिन शुभ माना जाता है। अब बात करते हैं सैटरडे यानी कि शनिवार की। इस वार के देवता शनिदेव हैं। इस दिन डार्क कलर की ड्रेसेस पहननी चाहिए। ब्राउन, ब्लू कलर के कपड़े पहनने से शनिदेव की कृपा प्राप्त होती है। अब बात करते हैं संडे। संडे सूर्य ग्रह का दिन है। इस दिन red, pink, orange, golden colour के कपड़े पहने। लाल रंग शत्रुनाशक माने गए हैं। कुंडली में सूर्य की कमजोर स्थिति है तो आत्मविश्वास में कमी होती है। संडे को लाल रंग के कपड़े पहनने से आत्मविश्वास बढ़ता है।